ब्रेगन दर्बोगया गोवेत सद्ध्या निवुर्णुकी जे रणधुमानी सुरूए गोवेत यंदा भाजवपने निवुर्णुकी चा पार्श्व भूम्योर जोर्दार प्रचार केलेचे बगयला मेते देशाचे पंतप्रदान नरेनर मोदी तौसस केंद्रिया गुर् एटीन नेट्वर्क चा वरिष्ट संपादक प्रिति सुंपुरा यानि भाजव प्रभारी देविंद्र प्रणविस यंचा शे एक्स्क्लूजिव बाच्चित के लिपा हुए था गोवा में मद्दान को लेकर अब कुछ ही समय बाकी है ऐसे में प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर अमिशा से लेकर सब्भी दिगज नेताओं को बीजेपी ने चुनावी मैदान में उतार दिया है इस बारे में हम बात करते हैं देविंद्रा फडण विस्टी से स्वागत आपका प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सभा में कहा है कि कॉंग्रेस मुक्त भारत की बात कही है देखे प्रदान मंत्री जी ने ये कहा कि मैंने जो कॉंग्रेस मुक्त भारत की बात पहली बार कही थी वो गोवा में कही थी और भारत के लोगों ने उसको सच करके दिखाया और कॉंग्रेस मुक्त भारत का अर्थ है यह होता है कि जिस संस्कृति को कॉंग्रेस ने तयार किया एक घराने की पूरी सत्ता और केवल भरष्टाचार अनाचार दुराचार यह सारी चीजे समाप्त करने का बेड़ा मुदी जिन उठाया और आज बहुत बड़े हद तक वो इसमें सफल हुए तो मुझे लगता है कि उसी बात को उन्होंने यहां दोराया है और लेकिन जिस तरीके से जर्रे आ रहा है उसमें आ रहा है हंग ऐसे लिया आएगी आपको क्या लग रहा है कि मुझे लगता नहीं है क्योंकि हम लोग भी ग्राउंड में जो असेस्मेंट लेते हैं मुझे ऐसा लगता है कि इस बार लोग पूर्ण बहुमत देंगे गोवा में एक बड़ा मुद्दा तो स्टेबिलिटी भी है और लोगों ने यह देखा है कि बीजेपी एक स्टेबल गवर्मेंट दे सकती है तो मुझे पूरे तरीके से लगता है कि इस बार दर विल भी नो हंग असेमली लोग हमको पूर्ण बहुमत देंगे लेकिन गोवा की राजनीती जो है हमेसा अटपटी सी रही आया रहा हम गया रहा हम चलता रहता है या कोई पार्टी किसी पार्टी में मज हो जाती है जैसे हमने पिछली बार देखा था तो क्या लग रहा है इस बार ऐसा नहीं होगा दिखें गोवा की अपनी विरासत भी है राजनीती में और कई लोग इधर उधर जाते हैं कई पार्टी ओं में जाते हैं क्योंकि चोटी है तो व्यक्ति महत्वपूर्ण हो जाता है कई लोग उस इस को बिल्कुल अपना गड़ बना लेते तो वह जब जिस प्रकार से चाह आते हैं वो कर सकते एक अपनी विरासत है लेकिन बावजूर इसके मुझे असा लगता है कि दिरे दिरे वह बदल रहा है और लोग भी इसको रियलाइस करते हैं और विशेशुरूप से गोवा में मुझे प्रधानमंत्री मोदी जी पर बहुत लोगों का विश्वास दिख और भी जो रिजिनल पार्टी अभी है यहां की तो कुल मिला कर अगर हम देखे तो बीजेपी एक सिंगल पोल है और वो अलग अलग जगह अलग लोगों से लट रहा है कुछ जगों पर हमारी लड़ाई कॉंगरेस के साथ है कही हमारी लड़ाई हम और एम जी यह दो पार् लड़ाई है कि कुल मिलाकर यह बात आपकी सही है कि बहुत सारी पार्टिया लड़ रही है और यह सारी कि सारी पार्टिया बीजेवी के खिलाफ लड़ रही है तो अपहलाते है इसका फाइदा होगा क्योंकि जो वोट बटेगा वो कॉंग्रेस का बटेगा तो इसा नहीं तो गोए पर भी बड़ा अस्तित्व को धिखाई के लोगों के इक अपनी राजनिसिक सोच है और कुल मिलाकर गोए के लोग यह बहुत जादा आक्रमक्ता पसंद नहीं करते हैं कि शांति से जीना चाहते हैं अपने पोलिटिकल लिगर सी को लेकर जीना चाहते हैं तो उसके कारण मुझे लगता है कि जैसे आज प्रदानमंत्री जी ने भी कहा कि आप यह तुरुणमूल कॉंग्रेस यह परटिया गोवा के स्पिरिट कोई ने समझ पाई लेकिन आपको ने रखता कि कई सीटों के उपर बागी भी है वीचे पी से उद्पल परिकरे लेक्षमी काम जी हो गये तो है ही और हमको दुख भी है क्योंकि वीजेपी परिवार का कोई व्यक्ति अगर परिवार से अलग होता है तो उसका अपना दुख होता है लेकिन हमने बहुत किये जहां तक उत्पल का सवाल है हमने उसको दो तीन आप्शन दिये और ऐसे आप्शन दिये जो सीटे बीजेपी कभी हारती नहीं है और केमल उतने करेकर हम रुके नहीं हमने उसको का अभी आप यहां से चुन कर आईए पाच साल बार आपको पंजी से हम वापिस ल इसका जी ने बीजेपी के लिए काम किया है तो बीजेपी ने भी तो उनको अद्यक्ष बनाया, मंत्री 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 बनाया इसलिए हमने उनको काप हमारे बड़े नेता है हमारे तो शिर्षस्त नेता उनको चोईस दिया कि आप बताइए आपको केंदर में राज्य में कहां क्या आप इंगेजमेंट चाहते पार्टी जरूर आपको वो पद देगी लेकिन उनका भी आगरह था तो जब परिवार में को इस प्रकार का होता है तो कुछ नहीं किया जा सकता है इसके अलावा इस से अटके एक सवाल है कि फिर से क Dani अल माहोल क्रिएट करने के कोशिश की जा रही है वैसे तो मामला चाहिए मुझी स्कूल में तो स्कूल फिर नए सीरे से विवाद खड़ा करना, ये मुझे ऐसा लगता है कि क्या जानबूचकर इस प्रकार का विवाद किया जा रहा है, क्या मैनोरिटीज को इकठा करने के लिए इस प्रकार का विवाद किया जा रहा है, इसकी भी जाच होनी चीह, पर अब इस पर मैं इसले जाना वसे.